Hlw friends, तो आज हम bscfirstyear chemistry का जो बहुत ज़्यादा ही most important topic जिसका नाम है ट्राईफास्फाजीन की संरचना तथा बन्धन, Structure and bonding of triphosphazenes, जिससे आपको बताया गया था इसके पहले वाले video में NPCl2 का होल थ्राइस, जिसमें हम पढ़ चुके हैं फास्फाजीन के बारे में। ठीक है, तो इसमें ट्राईफास्फाजीन के बंधन और उसके Structure के बारे में देखेंगे, उसकी अनुनादी संरचनाएं देखेंगे, ठीक है, और उसमें कौन-कौन से संकरण होते हैं वो सब कुछ देखेंगे एकदम आसानी से। ठीक है, तो प्लीज़ video को लास्ट तक देखना क्योंकि video बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं ट्राईफास्फाजीन की संरचना तथा बन्धन। तो बात करें ट्राईफास्फाजीन्स की, तो इसके पहले वाले video में हम देख चुके हैं फास्फाजीन्स के बारे में। ठीक है, तो अगर वो video आपने नहीं देखा तो जाके देख सकते हो। तो बात करें ट्राईफास्फाजीन्स की, तो एक्स किरण विश्लेषण, मतलब कि एक्स किरणों द्वारा जो आपकी फास्फा ट्राईफास्फाजीन की संरचना है उसका पता लगाया गया, तो क्या पता चला, एक्स किरण विश्लेषण से पता चलता है कि NPCl2 का होल थ्राइज, या कह सकते हो यहाँ पे 3 लगा हुआ है, अणु की संरचना 6 सदस्यीय समतल चक्रीय होती है। मतलब कि जो N P C L, N P C L two, ये जो थ्राइज है आपका, ये पूरा फॉर्मूला जो है आपका, इससे क्या पता चलता है कि ये जो है ये 6 सदस्यीय वाला है। क्या है, 6 सदस्यीय वाला है, मतलब इसमें 6 सदस्य होते हैं। जैसे आपने बेंजीन का Structure देखा होगा, बेंजीन का जो Structure होता है ये आपका बेंजीन होता है। ठीक है, यहाँ पे ये इस पे 6 सदस्य होते हैं, 6 कार्बन होते हैं, सी सिक्स एच सिक्स। ठीक है, तो वही चीज़ बताया गया कि जो एक्स किरण विश्लेषण से पता चलता है कि NPCl2 का होल थ्राइज जो है अणु की संरचना 6 सदस्यीय समतलीय चक्रीय होती है। ठीक है, तो जो NPCl2 का होल थ्राइज है इसकी संरचना कैसी होती है, इसकी संरचना 6 सदस्यीय होती है, देख सकते हो आप। यहाँ देखो बेंजीन वाले में कार्बन लगे होते हैं, लेकिन इस मतलब उसी टाइप से होती है, केवल इस पे क्या होता है, इस पे आपके यहाँ नाइट्रोजन और फास्फोरस होते हैं। ठीक है, तो आपको पता है कि तो इसके पहले वाले video में जैसे कि हम फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड के बारे में देख चुके हैं। ठीक है, तो वही है आपका NPCl2 का होल थ्राइज फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड का हो या NPCl2 का होल थ्राइज डायरेक्ट का हो या कह दो ट्राईफास्फाजीन्स, क्योंकि 3 लगा है ना, इनकी जगह 3 है यहाँ पे, तो इसलिए ट्राईफास्फाजीन्स कहा गया इसे। तो ये देख सकते हो ये पूरा इसका Structure होता है। और यहाँ पे एक चीज़ याद रखो, देखो यहाँ पे फास्फोरस है, फिर नाइट्रोजन, फिर फास्फोरस, फिर नाइट्रोजन, फिर फास्फोरस, फिर नाइट्रोजन, और प्रत्येक फास्फोरस के साथ आपके 2 क्लोरीन जुड़े हुए हैं। ठीक है, 2 क्लोरीन आपके जुड़े हुए हैं, यहाँ पे भी 2 क्लोरीन जोड़ लो। ठीक है, 6 क्लोरीन है ना, तो यहाँ पे भी क्लोरीन जोड़ लो आपका, यहाँ पे भी अंदर क्लोरीन है। ठीक है, ये आपका क्लोरीन है। तो कितने क्लोरीन जुड़े होते हैं, 6 क्लोरीन आप देख सकते हो। NPCl2 का होल 6 होता है। ठीक है, 2 2 4 और 2 6 क्लोरीन, 2 क्लोरीन ये जुड़े हुए, 2 क्लोरीन ये, 2 क्लोरीन ये। ठीक है, तो ये बात हो गई NPCl2 का होल थ्राइज की। और बात करें जो नाइट्रोजन और फास्फोरस बंध होते हैं समान लंबाई के होते हैं, इनकी लंबाई कितनी 1.60 एंगस्ट्रॉम होती है। ठीक है, नाइट्रोजन और फास्फोरस की बंध की लंबाई। ठीक है, तो ये बात हो गई। तो देख सकते हो ये इसका Structure होता है। आप इसमें थोड़ा संकरण भी देख लेते हैं कौन सा होता है।
तो देखो जो नाइट्रोजन और फास्फोरस होते हैं, समान लंबाई की इनकी बंद लंबाई होती है कितनी, 1.60 एंगस्ट्रॉम आपको बताई, ठीक है। तो अभी हमने देखा क्या कि आपका, तो देख सकते हो ये पूरा इसका स्ट्रक्चर था, ठीक है। तो वही आपका यहाँ पे ओपन स्ट्रक्चर बनाया गया है, यहाँ पे देख सकते हो डबल बॉन्ड लगा हुआ है, यहाँ सिंगल फिर डबल, यहाँ सिंगल फिर डबल, ठीक है। और क्लोरीन क्लोरीन आपका उसी प्रकार लगा हुआ है, कोई दिक-, कोई दिक्कत नहीं आता, ठीक है। पूरा वही चीज़ है, केवल इस स्ट्रक्चर को खोल दिया गया है, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ नाइट्रोजन डबल बॉन्ड, फास्फोरस या दो क्लोरीन लगे हुए हैं, ये आपका सिंगल बॉन्ड, तो ये हो गया आपका, ठीक है। क्योंकि फास्फोरस पाँच बंद बनाता है, ठीक है, एक दो तीन चार एक पाँच, और इसी प्रकार नाइट्रोजन तीन बंद हमेशा बनाता है, एक दो तीन। इसी प्रकार आप जहाँ पे भी देखोगे नाइट्रोजन तीन बंद बना रहा होगा और फास्फोरस को जहाँ देखोगे फास्फोरस पाँच बंद बना रहा होगा। तो एक चीज़ याद रखो, फास्फोरस पाँच बॉन्ड बनाता है, नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बनाता है, तीन बॉन्ड बनाता है। तो देख सकते हो कहीं पे ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखो फास्फोरस पाँच बॉन्ड बनाता है, नाइट्रोजन तीन बॉन्ड। आप यहाँ पे जितना देखोगे फास्फोरस पाँच बॉन्ड बना रहा होगा, नाइट्रोजन तीन बॉन्ड बना रहा होगा, ठीक है। तो ये बात होगी। आप जहाँ पे नाइट्रोजन और फास्फोरस के बीच सिंगल बॉन्ड है, ये जैसे ये हो गया नाइट्रोजन फास्फोरस के बीच सिंगल बॉन्ड, तो वहाँ पे केवल एक सिग्मा होगा। इसके पहले वाले वीडियो में हम देख चुके हैं, जहाँ पे सिंगल बॉन्ड होता है वहाँ सिग्मा होता है, जहाँ पे डबल बॉन्ड होता है वहाँ एक सिग्मा एक पाई, ठीक है। तो देख सकते हो जहाँ पे नाइट्रोजन और फास्फोरस के बीच में डबल बॉन्ड बन रहा है वहाँ पे एक सिग्मा एक पाई है, ठीक है। तो ये बात होगी। आप देखते हैं इसके प्रत्येक, इसमें क्या होता है, प्रत्येक नाइट्रोजन परमाणु sp2 संकरण दिखाता है और प्रत्येक फास्फोरस परमाणु sp3 संकरण दिखाता है। मतलब कि जो ये नाइट्रोजन परमाणु होता है ये sp2 संकरण दिखाता है, फास्फोरस परमाणु sp3 संकरण दिखाता है, ठीक है। तो ये बात होगी, देख सकते हो आप संकरण। जैसे नाइट्रोजन का जो परमाणु क्रमांक होता है सात होता है, इसका हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाला one S two, two S two, two P three. संकरण निकाला गया तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन या कह सकते हो आप एस पी टू संकरण, ठीक है, हिंदी में। तो देख सकते हो एस और पी टू, ठीक है। इसी प्रकार फास्फोरस की बात की गई, पंद्रह होता है परमाणु क्रमांक, इसका निकाला गया तो एस पी थ्री संकरण इसने दिखाया। तो ये बात हो गई संकरण की कि नाइट्रोजन एस पी टू संकरण दिखाता है और फास्फोरस एस पी थ्री संकरण दिखाता है। तो इस पे अनुनादी संकरण, अनुनादी संरचनाएं भी इसकी होती है जो आपका ट्राई ट्राईफास्फाजीन्स होती हैं। तो देख सकते हो बेन, लिखा गया बेंजीन अणु के जैसे ही इस अणु में भी अनुनाद पाया जाता है। देख सकते हो आप यहाँ पे आपका ये स्ट्रक्चर था इसका, किसका, ट्राईफास्फाजीन्स का, ठीक है। ट्राईफास्फाजीन्स का जो स्ट्रक्चर है आपका, या कह सकते हो आप फा-, फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड आपका जो है, ठीक है, तो उसका जो ये स्ट्रक्चर है, तो अगर आप इसे मान लो ये स्ट्रक्चर है, अगर आप इसको यहाँ पे सामने एक मिरर लगा दो, मिरर लगा दो, मिरर, मिरर पे देखोगे इसको तो आपका स्ट्रक्चर ऐसे दिखाएगा। या आप जैसे आपने देखा होगा, मान लो जैसे फ़ोन है आपका, अगर उस पर आप फोटो है, फोटो की फ्लिप चेंज कर दो, फ्लिप चेंज कर दो तो वो कैसा हो जाता है, जैसे उसमें आप पेन इस हाथ पे पकड़े हो तो फ्लिप चेंज करने के बाद वो इस हाथ पे आ जाता है। उसी प्रकार इसमें हुआ है, यहाँ पे देखो सिंगल बॉन्ड इधर था इधर हो गया, और डबल बॉन्ड इधर था तो इधर ही हो गया, ठीक है। तो मतलब इसका फ्लिप जो ऐसे था ये फ्लिप ऐसे चेंज हो गया, ठीक है, फ्लिप ऐसे था ऐसे चेंज हो गया, तो ये बात हुई है, ठीक है, फ्लिप आपका चेंज हो गया है, ठीक है।
तो ये बात हुई है, इसका फ्लिप चेंज हुआ है, इसी को कहते हैं अनुनादी संरचनाएं। ये इधर वाला इधर भी हो सकता है और इधर वाला इधर भी हो सकता है, तो इसकी अनुनादी संरचना आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये है NPCl2 का होल थ्राइस की अनुनादी संरचना, एकदम आसान है बनाना, केवल इसको याद रखो और बस इसको ऐसे करके आपको पलटा देना। इधर डबल बॉन्ड था, इधर सिंगल था, तो अब इसको जब उल्टा करोगे तो इधर डबल हो जाएगा, इधर सिंगल हो जाएगा। तो ये होती है अनुनादी संरचना। देखा बेंजीन अणु के जैसे ही इस अणु में भी अनुनाद पाया जाता है, आपका जो फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड है, ठीक है। तो ये बात थी भैया ट्राईफास्फाजीन्स की, देख सकते हो एकदम आसान स्ट्रक्चर था इसका। हमने इसकी अनुनादी संरचनाएं भी देखी, इसकी संरचनाएं कौन सी होती है, इसमें कौन सा संकरण पाया जाता है, सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट था। तो भाई अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसके पहले वाले वीडियो में हम फास्फाजीन्स देख चुके हैं। तो okay, thanks for watching this video.